अंतरिक्ष स्टेशन, मानव का अंतरिक्ष में घर, यह एक मानव निर्मित अंतरिक्षयान है, जो पृत्वी की निचली कक्षा में स्थित है. यह पृत्वी के चारों ओर लगातार चक्कर लगाता रहता है. इसे कई देशों के सहयोग से बनाया गया है और इस पर वैज्ञानिक अंतरिक्ष अनुसंधान करते हैं चलिए अंतरिक्ष स्टेशन के बारे में विस्तार से जानते हैं अंतराष्ट्री ये अंतरिक्ष स्टेशन इस समय अंतरिक्ष में मौजूद एकलोता ऐसा स्टेशन है जो कई अंतरिक्ष एजेंसियों के सहयोग से बनाया गया है इन में प्रमुख हैं अमेरिका की नासा, रूस की रोस कॉस्मोस यूरोपियन स्पेस एजेंसी, जापान की जाक्ष्मा और कनाड़ा की कैनेडियन स्पेस एजेंसी यह प्रिथवी से करीब 4-400 किलोमीटर की उंचाई पर स्थित होता है यह प्रिथवी के चारों और लगभग 28,000 किलोमीटर प्रती घंटे की गती से चक्कर लगाता है इतनी रफ्तार से चलने के कारण यह हर नोभा मिनट में प्रिथवी का एक चक्कर पूरा कर लेता है यानि अंतरिक्ष यात्री एक दिन में 16 बार सूर्योदय और सूर्यास्त देखते हैं अंतरिक्ष स्टेशन कई अलग-अलग मोड्यूलों को जोड़ कर बनाया गया है ये मॉड्यूल अंतरिक्ष में एक के बाद एक करके ले जाए गए थे और फिर अंतरिक्ष यात्रियों द्वारा ही जोड़ दिये गए स्टेशन का धांचा जालीदार होता है जिस पर ये मॉड्यूल जुड़े होते हैं हर मॉड्यूल का अपना कार्य होता है कुछ मॉड्यूल रहने के लिए होते हैं, कुछ में इन वैज्ञानिक प्रयोगशालाएं होती हैं, तो कुछ में भोजन पकाने, व्यायाम करने और स्टेशन को नियंतरित करने की व्यवस्था होती है. अंतरिक्ष स्टेशन में रहना प्रित्वी पर रहने से बिलकुल अलग होता है, वहाँ गुरुत्वा कर्शन का असर काफी कम होता है. इस वजह से अंतरिक्ष यात्रियों को हर समय अपने को चीजों से बांध कर रखना होता है, नहीं तो वे तैरने लगेंगे. साथ ही अंतर जबाबंद या पाउडर के रूप में होता है। वहाँ पर पानी की कमी होती है। इसलिए उसे रिसाइकल करके ही दोबारा इस्तेमाल किया जाता है। अंतरिक्ष यात्रियों को नियमित रूप से व्यायाम भी करना होता है। ताकि कम गुरुत्वा कर्शन के कारण उनकी मान स्पेशियां कमजोर न पड़ जाए। अंतरिक्ष स्टेशन अंतरिक्ष अनुसंधान का एक महत्वपूर्ण केंद्र है। वहाँ पर वैज्ञानिक क जीवों पर असर और ब्रह्मांड के रहस्यों को समझने से जुड़े प्रयोग आ दी। अंतरिक्ष स्टेशन का निर्मान एक बड़ी उपलब्धी है। यह हमें अंतरिक्ष में रहने और काम करने के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दे रहा है। भविश्य में अंतरि अंतरिक्ष यात्राओं को और लंबा और सुगम बनाने में इसका अहम रोल होगा।